दोस्तों, अगर आप बीएड में एडमिशन लिए हैं, रिसेंटली आप बीएड कॉलेज में एडमिशन लिए हैं किसी भी काउंसलिंग से, किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी कॉलेज में, तो आपके पास ये एक सवाल ज़रूर बनता होगा कि फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस क्या है, कौन कौन से पेपर्स पढ़ने होते हैं, क्या क्या सब्जेक्ट है, कितने फुल मार्क्स होते हैं, कितने पास मार्क्स होते हैं, और हाँ, कहाँ से मैं कौन सा मीडियम मेरे लिए सही रहेगा, हिंदी मीडियम को लेकर बीएड किया जाए या फिर इंग्लिश मीडियम में बहुत सारे आंसर्स लिखे जाए। तो ये सब सारे डाउट्स आपके क्लियर होने वाले हैं। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है चिरंजीवी और आप देख रहे हैं Cherry Aspirants. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों हम आ चुके हैं रांची यूनिवर्सिटी के इस पीडीएफ पर, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए सिलेबस फॉर बीएड, ठीक है। और ये फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस है। बहुत सारे यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर सिस्टम चलता है, लेकिन रांची यूनिवर्सिटी में ईयरली चलता है, यानी दो ईयर का सेशन होता है बीएड का। तो उसमें से फर्स्ट ईयर के सेशन के सारे सब्जेक्ट में कौन कौन से पेपर चलते हैं और क्या क्या आपको पढ़ने होंगे, कौन कौन सा बुक है या उस पेपर का क्या नाम है, ये सब चीज़ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए यहाँ पर आगे हम लोग चलते हैं। तो देखते हैं दोस्तों कि यहाँ आपको टोटल नंबर ऑफ पेपर्स जो मिलेंगे, लोग एक से लेकर छः तक सीरियली लिखा हुआ है और सेवन ए एक पेपर का नाम है। उसके बाद E P C one, E P C two करके ई पी सी थ्री तीन पेपर है, जिसमें कोर्स वन का नाम, जिसे पेपर वन भी आप कह सकते हैं, उसका नाम है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, ठीक है। चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप जो है दोस्तों, उसका जो टोटल मार्क्स है आप देख सकते हैं यहाँ पर, उसका सौ मार्क्स है, यानी ये सौ नंबर भी दो पार्ट में बटा होता है, अस्सी नंबर और बीस नंबर करके। यानी जो आप सेंटर पर एग्जाम देने जाएंगे इस पेपर का, वो आप अस्सी नंबर का थ्योरी देंगे और बीस नंबर का प्रैक्टिकल देंगे, जो कि आपको सर कॉलेज की तरफ से देंगे, ठीक है। अभी इस अस्सी नंबर में आपको कम से कम पैंतीस नंबर लाने ही हैं और सर जो देंगे वो कम से कम आपको दस नंबर देंगे ही, यानी पैंतालीस नंबर में आप पास होते हैं। यानी ये तीनों पेपर जो आपका पेपर one, पेपर two, पेपर three, यानी कोर्स वन, कोर्स टू, कोर्स थ्री कहलाता है, उसमें से आपको पैंतालीस नंबर लाने ही है और टोटल नंबर कितने हैं, हंड्रेड, ठीक है। तो दोस्तों कोर्स वन का नाम है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, जिसे हिंदी में कहते हैं बाल्यावस्था एवं उसका विकास। कोर्स टू का नाम है contemporary India and its education and education, जिसे समकालीन भारत एवं शिक्षा कहते हैं, जो कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं। फिर पेपर थ्री यानी कोर्स थ्री का नाम है लर्निंग एंड टीचिंग, जिसे कहते हैं अधिगम एवं शिक्षण, ठीक है। आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी भाषा में आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और पेपर फोर का जो नाम है दोस्तों, इसका नाम है लैंग्वेज अक्रॉस कैरिकुलम, यानी इसे हिंदी में कहते हैं पाठ्यक्रम में भाषा। ये जो पेपर है पेपर four, पेपर five, पेपर six, पेपर seven और यहाँ के ईपीसी, ये सब सब में आपके जो है वो पेपर फोर से लेके पेपर सेवन तक जो कि आपका सेंटर पे एग्जाम होता है, ये पचास नंबर का पेपर होता है दोस्तों। और ये बटे होते हैं चालीस प्लस दस में, यानी आप चालीस नंबर के थ्योरी लिखते हैं जिसमें आपको कम से कम अठारह नंबर लाने ही हैं और दस नंबर प्रैक्टिकल रहता है, जो कि आपका स्कूल कम से कम कॉलेज आपको पाँच देगा, यानी ट्वेंटी थ्री नंबर आपके कम से कम आने हैं, ठीक है। उसके बाद कभी पाँच तो देता नहीं है, सब में नौ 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 या दस दस इस तरह से कॉलेज देती है, तो ट्वेंटी थ्री नंबर आपको लाने ही हैं तब आप पास हैं।
ठीक है। उसके बाद ईपीसी वाले जो पेपर है ये सब सब कॉलेज में होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पेपर 5 का नाम है अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन एंड सब्जेक्ट, इसे हिंदी में कहते हैं पाठ्यक्रम में विषयों की समझ। और पेपर 6 का नाम है दोस्तों जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी, जिसे हिंदी में कहते हैं लिंग, विद्यालय और समाज, जो कि आपको स्क्रीन पे दिखा रहा है। इस तरह के कुछ यहाँ पे बुक है, ठीक है, इसी तरह के बुक आप पढ़ेंगे। तो चलिए अगर आगे बढ़े तो एक पेपर 7 है आपको देखने को मिलेगा, जिसे कहते हैं पेडागोगी ऑफ स्कूल सब्जेक्ट, यानी जो जिस सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन किया है वो इस 7A कहलाता है, ठीक है। यही चीज़ 7B बन जाता है आगे जाके। जैसे कि अगर कोई मैथ ऑनर्स का बंदा है और उसने बीएड कर रखा है, यानी बीएड कर रहे हैं, वो फर्स्ट ईयर का छात्र है, तो उसका 7A जो होगा वो मैथमेटिकल साइंस होगा और इसका ये एग्ज़ाम देंगे, यानी उसके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा। बहुत हार्ड नहीं होता है, बस प्रोसेस लिखना होता है कि कैसे आपको पढ़ाने हैं, क्या है। ऐसा नहीं कि मैथ ऑनर्स का बंदा है तो उसमें मैथ पूछा जाएगा, ऐसा नहीं, ठीक है। और उसके बाद 7B जो होता है वो फिजिकल साइंस होगा उसका, ठीक है। तो इस तरह से आगे बढ़े, जो हिंदी ऑनर्स का है उसका हिंदी होगा 7A, जो फिजिक्स ऑनर्स का होगा उसका 7A फिजिक्स होगा, इस तरह से आगे होगा। फिर EPC 1, EPC 2, EPC 3, जिसका नाम है दोस्तों reading and reflecting text. EPC 2 का नाम है drama and education, art in education. EPC 3 का नाम है क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ आईसीटी। ये तीनों पेपर आपके प्रैक्टिकल होते हैं, आपके कॉलेज में ही देना होता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आप समझ गए कि कौन-कौन से पेपर आपके होते हैं। आने वाले वीडियोज़ में मैं एक-एक करके क्या-क्या टॉपिक्स है ये भी आपको बताऊंगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।